स्टूडेंट, स्वागत है आपका सिविक्स के अपने इस नेक्स्ट चैप्टर में, chapter number four, key elements of a democratic government, लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व। ये हमारा आज का चैप्टर है। हमने अपने प्रीवियस सिविक्स के चैप्टर में सरकार क्या है ये पढ़ा है, यानी कि सरकार का गठन किस प्रकार से होता है, किसी भी लोकतांत्रिक देश में उनके राज्यों में चुनाव की प्रक्रिया कैसे काम करती है, कैसे प्रतिनिधि लोगों का वोट पा करके चुने जाते हैं और फिर वो एक सरकार बनाते हैं जो सरकार देश पर, प्रदेश पर एक निश्चित समय अवधि के लिए शासन करती है। लोकतांत्रिक प्रणाली के अंतर्गत इस प्रकार की सरकारें बनती हैं। हमने इसके उदाहरण अपने पिछले चैप्टर में पढ़े हैं। यहाँ पर हमारे इस चैप्टर में हमें किसी भी Democratic Government में, किसी भी लोकतांत्रिक सरकार में क्या मुख्य बातें शामिल होती हैं, यानी किन आधारों पर हम किसी सरकार को लोकतांत्रिक सरकार मानेंगे, इसके कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं की चर्चा इस चैप्टर में हमें करनी है। जब हम डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स की एलिमेंट्स की बात करेंगे तो स्वाभाविक तौर पर हमें किसी नॉन डेमोक्रेटिक सिस्टम से उसकी तुलना करनी चाहिए ताकि इसकी विशेषताओं को, इसके गुणों को हम बेहतर तरीके से समझ सकें। और इस उद्देश्य से आपके इस चैप्टर की शुरुआत एक वर्ल्ड मैप के साथ की गई है, जहाँ पर दो अलग-अलग देश दिखाए गए हैं। एक तो हमारा खुद का अपना देश है भारत, इंडिया, और दूसरा हमसे थोड़ी दूरी पर अफ्रीका का एक देश है South Africa या दक्षिण अफ्रीका। इन दोनों देशों में अलग-अलग समयों में और इनकी राजनीतिक व्यवस्थाओं में जो अंतर है, इसको तुलना करके हमें समझना है कि लोकतंत्र के जो मूल पहलू हैं, किसी सरकार को अगर हम लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं तो उसमें किन गुणों का समावेश होता है, ये हम बेहतर समझ पाएंगे। आपका ये चैप्टर एक छोटी सी कहानी के साथ शुरू होता है। इस कहानी की शुरुआत होती है जोहान्सबर्ग से। ये दक्षिण अफ्रीका का एक शहर है और यहाँ पर एक लड़की है माया नायडू। इसकी कहानी में हमें ये पता चलता है कि ये लड़की अपनी माँ की मदद कर रही है। अचानक उसे घर की साफ़ सफाई के दौरान एक स्क्रैप बुक मिलती है और उसमें बहुत सारे अखबारों की कटिंग्स जो हैं वो चिपका करके रखी हैं, यानी कोई पुरानी ये स्क्रैप बुक है जो उसके हाथ लग जाती है। उसमें बहुत सारी तस्वीरें उसे दिखती हैं और एक लड़के की तस्वीर वहाँ पर दिखाई देती है। उस लड़के को दिखा करके वो अपनी माँ से पूछती है कि ये लड़का कौन है जिसकी तस्वीर आपने इस बुक में लगा रखी है। उसकी माँ बताती है कि इस लड़के का नाम हेक्टर पीटरसन है और काफ़ी पुरानी बात है, पुलिस ने इसे गोली मार दी थी। बच्ची को बहुत आश्चर्य होता है कि एक बच्चे की तस्वीर दिखाई गई है और ये बताया गया कि पुलिस ने उसे मार दिया है। बच्ची बहुत आश्चर्यचकित है। वो फिर सवाल पूछती है कि ऐसा क्यों है, ऐसा वाकया, इस तरह की घटना क्यों हुई।
माया की जो माँ है वो उसे बताती हैं कि South Africa जिस जगह वो रह रहे हैं, जोहान्सबर्ग शहर में, उस देश में पहले एक कानून हुआ करता था जिसे रंगभेद कानून या Apartheid law कहा जाता था। ये जो कानून है, इस कानून में बहुत सारी ऐसी बातें थीं जो न्यायसंगत नहीं थी, जिसे माना नहीं जाना चाहिए वास्तव में, लेकिन फिर भी ऐसा दक्षिण अफ्रीका में लंबे समय तक चलन में था। ये जो Apartheid law था या रंगभेद का जो कानून था, ये लोगों के स्किन के कलर के बेसिस पर एक दूसरे से उनको बांटता था, सेग्रीगेट करता था। भेदभाव वाला कानून था ये। South Africa की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जो लोग रहते हैं उनमें कई सारे डिविजन्स हैं। अगर केवल स्किन कलर की बात करें तो हमें काफ़ी अंतर दिखता है। वहाँ पर वाइट पीपल हैं, श्वेत लोग, अश्वेत लोग भी हैं। इनके अलावा बहुत सारे भारतीय भी अलग अलग समय में जा कर के वहाँ बसे हैं। और इसके अतिरिक्त कलर्ड स्किन के लोग जो कि जिनके माता पिता या तो श्वेत या अश्वेत हैं, इस तरह के मिक्स रेस के भी लोग वहाँ पर दिखाई देते हैं। इस प्रकार जो दक्षिण अफ्रीका का समाज है वो इन अलग अलग त्वचा के रंग वाले लोगों से मिलजुल करके बना है, जिसमें white, black, coloured people, Indians, ये सभी ओरिजिन के लोग वहाँ पर रहते थे। लेकिन ये जो Apartheid law है या जो रंगभेद का कानून है, इस देश में इस कानून ने बहुत सारा भेदभाव पैदा किया। इस कानून में श्वेत लोगों को या वाइट पीपल्स को बहुत सारे प्रिविलेज दिए गए थे, बहुत सारे एडवांटेजेस थे, उनके पास अलग अलग तरह के बहुत सारे लाभ थे, जबकि इसकी तुलना में कलर्ड लोगों के पास, ब्लैक पीपल के पास बहुत कम सुविधाएँ उपलब्ध थीं। उन्हें दोयम दर्जे का नागरिक माना जाता था उस देश में। जब हम देखते हैं इस कानून के बारे में और जानकारी प्राप्त करते हैं तो हमें पता चलता है, जो कि हमें इस कहानी से ही पता चलता है कि वहाँ जो लोग थे उनमें काले और गोरे दोनों लोगों के लिए अस्पताल और स्कूल ये सारी चीज़ें अलग अलग थीं। जाने आने के जो उनके साधन थे, रेलवे और बसेस जैसे, वो उनमें भी अंतर था, यानी दोनों अलग अलग साधनों का इस्तेमाल करते थे, साथ में आना जाना संभव नहीं था। यानी कानून इस प्रकार से थे जो इन लोगों को आपस में मिलने जुलने से, घुलने मिलने से रोकते थे। अश्वेत लोगों के पास गाड़ियाँ नहीं थीं। इवन जब वो अस्पताल के लिए एम्बुलेंस भी इस्तेमाल करते थे तो जो अच्छी किस्म के एम्बुलेंस थी जिनमें बहुत सारी सुविधाएँ उपलब्ध हों, वेल इक्विप्ड हों, वो श्वेत लोगों के लिए, वाइट पीपल के लिए थी, जबकि काले लोगों के लिए इस प्रकार की कोई सुविधा नहीं थी। उनके बस स्टैंड भी अलग अलग बना करके रखे गए थे, जिससे वो सामान्य यातायात के दौरान भी आपस में एक दूसरे से मिल ना सकें। हम और देखते हैं तो पाते हैं कि वहाँ पर जो अच्छी ज़मीनें थी, जो बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड कहे कहे जा सकते हैं, खेती बाड़ी के लिए अच्छी जगहें हों, शहर के नज़दीक साफ़ सुथरी बढ़िया जगहें जो दिखाई देती हैं, उन सभी पर श्वेत लोगों का ही कब्जा था। और ज़्यादातर जो घटिया किस्म की ज़मीनें थीं, जो दूर दराज के इलाकों में थीं, जिनमें अच्छी पैदावार नहीं हो सकती थी, वो अश्वेत लोगों के पास या काले लोगों के पास, ब्लैक पीपल के पास हुआ करती थी। इस तरह का भेदभाव जो है उस समाज में बना हुआ था। जो भारतीय भी अलग अलग समय में जाकर के South Africa में रोज़गार के कारण कामकाज की तलाश में जाकर के वहाँ बस गए थे, उनके साथ भी ये भेदभाव भरा व्यवहार होता था। आगे हम महात्मा गांधी की भी चर्चा करेंगे, जहाँ पर हमें इस व्यवहार की, इस रंग भेद कानून की एक अलग तरह का उदाहरण हमें देखने को मिलेगा। हम हेक्टर पीटरसन की बात करते हैं क्योंकि कहानी का ये अहम पात्र है, जिस कहानी से इस चैप्टर की शुरुआत हुई है। हेक्टर पीटरसन South Africa में रहने वाला एक बालक था और वो जिस जगह पर रहता था उस जगह का नाम था सोवेटो। सोवेटो इंग्लिश के जिन अल्फ़ाबेट से बना है, मैं उसे लिखता हूँ। ये एक्चुअल में एक शॉर्ट फॉर्म है क्योंकि इसमें एसओ का मतलब है साउदर्न, डब्ल्यू ई का मतलब है वेस्टर्न और टी ओ का मतलब है टाउनशिप। यानी ये उत्तर पश्चिम दक्षिण पश्चिमी हिस्से में साउथ वेस्टर्न पार्ट में एक टाउनशिप थी, एक कस्बाई इलाका था जो बसाया गया था स्पेशली अश्वेत लोगों के लिए, यानी ये ब्लैक लोगों की ही एक कॉलोनी थी जिनको रहने के लिए अलग तरह की कॉलोनी बना करके रखा जाता था वहाँ। वहाँ रहने वाला एक बालक था हेक्टर पीटरसन, जो स्कूल में पढ़ता था अपने साथियों के साथ। और यहाँ पर जो रहने वाले वाइट पीपल हैं, जो जो गोरे लोग थे, वो जो भाषा बोलते थे उस भाषा का नाम था अफ्रीकांस। अफ्रीकांस की ये जो भाषा थी, वो चाहते थे कि जितने भी South Africa में रहने वाले लोग हैं सारे लोग गोरे लोगों की भाषा बोलें, यानी अफ्रीकांस को ही बोलें। इसलिए स्कूल्स में भी इस भाषा को कंपलसरी बना दिया गया था। बच्चा किसी भी स्किन कलर वाला हो लेकिन उसको ये भाषा पढ़नी ही थी, जिसे अफ्रीकांस कहा जाता था। और ये जो बच्चा है हेक्टर पीटरसन, वो अपनी भाषा जो वहाँ के अश्वेत लोगों की खुद की भाषा थी दक्षिण अफ्रीका की, वो अपनी भाषा बोलना चाहता है, जिस भाषा को हम जुलू के नाम से जानते हैं। ये वहाँ की लोकल, वहाँ की स्थानीय भाषा है। और बच्चा अपने साथियों के साथ मिल करके स्कूल प्रशासन और सरकार की इस डिमांड का, इस आदेश का कि अफ्रीकांस ही पढ़ी जाए, जुलू न पढ़ी जाए, इसका विरोध करता है, वो प्रदर्शन करता है। और प्रदर्शन के दौरान पुलिस का उस उन प्रदर्शनकारियों पर कार्रवाई पुलिस के द्वारा की जाती है, गोली चलती है और वो बच्चा मारा जाता है। ये जो घटना है, ये घटना काफ़ी पुरानी है। माया को ऐसा पता चलता है कि ये घटना 1976 की है, 1976 की। इस प्रकार से ये जो दक्षिण अफ्रीका का समाज है, ये अलग-अलग स्किन कलर के लोगों से तो मिलकर अवश्य बना है, लेकिन यहाँ पर सरकारी तंत्र में जिस तरह के कानून बनाए गए हैं, ये बताता भी है कि ये एक लोकतांत्रिक सरकार नहीं है जहाँ पर सभी को सभी तरह के अधिकार नहीं मिले हैं। हमें कहानी से ये भी पता चलता है कि वहाँ पर लोगों को वोट करने का अधिकार नहीं था। जब आप ब्लैक पीपल्स के अधिकारों की बात करते हैं, काले लोगों के अधिकारों की बात करते हैं, उन्हें बहुत सारी सुविधाएं तो नहीं ही मिली थी, लेकिन साथ-साथ सरकार के गठन में भी उनकी कोई भूमिका नहीं थी।
बाद में एक बड़ा लंबा संघर्ष इसके लिए चला। एक बहुत जाने माने नेता जो South Africa से आते हैं, नेल्सन मंडेला, जिनको हम South Africa का महात्मा गांधी कहते हैं, उन्होंने बहुत लंबे समय तक इसके लिए संघर्ष किया। काफ़ी लंबा समय उन्होंने जेल खाने में बिता दिया और फाइनली 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में South Africa को इस सिस्टम से आज़ादी मिली। वो आज़ाद हुआ और एक लोकतांत्रिक देश बना, एक डेमोक्रेटिक देश बना जहाँ पर सभी को वोट करने का अधिकार हो, सभी को बस में यात्रा करने का, सब, सभी को समान सुविधाएं पाने का, मौके पाने का अधिकार हो। ऐसा एक डेमोक्रेटिक देश वो बाद में बना। हम एक्टिविटी के तौर पर ऐसी लिस्टिंग कर सकते हैं जिसमें अश्वेत लोगों को, काले लोगों को किन अधिकारों का से वंचित किया गया था या उनके साथ किस तरह का भेदभाव होता था, हम उसकी पूरी लिस्ट बना सकते हैं। अब हम तुलना करें दक्षिण अफ्रीका की इस दशा के साथ भारत की, अपने देश की। हमने पिछले चैप्टर में ही पढ़ा है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। हमारे राज्यों में भी केंद्र की तरह ही पाँच वर्ष की सरकार बनती है, उसके लिए इलेक्शंस होते हैं, वोट होते हैं। हम अपने वोट देकर के अपने प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं और ये रिप्रेजेंटेटिव मिलकर के ही सरकार का गठन करते हैं, विपक्ष बनता है। ये लोग मिलजुल करके हमारे देश के लिए, हमारे प्रदेश के लिए निर्णय करते हैं, कानून बनाते हैं विधायिका में, उसका पालन कराते हैं कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव सिस्टम के जरिए। इस तरीके से हम लोकतांत्रिक प्रणाली से परिचित हैं और उसके साथ रूबरू हैं। हमारे देश की व्यवस्था है। हमने जाना कि ये जो अवधि है सरकारों के गठन की, वो सरकारों के कार्यकाल की, वो पाँच साल की है। पाँच वर्षों तक सरकार बनी रहती है और बाद में पाँच वर्ष बीतने के बाद सरकार को फिर से इलेक्शंस का सामना करना पड़ता है, वोट फिर से चुनाव होते हैं, आपको वोट करने का अधिकार मिलता है और आम लोग जो सामान्य लोग हैं वो अपने वोट की ताकत को तब महसूस कर पाते हैं जब उन्हें चुनाव में इसका मौका मिलता है। ऐसा दक्षिण अफ्रीका के उस पुराने दौर में बिल्कुल भी नहीं था। हमने देखा कि वहाँ पर समाज में बहुत सारा भेदभाव था। उन्नीस सौ सैंतालीस से यानी 1947 से हम जब से आज़ाद हुए हैं, भारत एक लोकतांत्रिक देश है और हमें सभी को जाति, लिंग, भाषा, धर्म किसी भी आधार पर बिना भेदभाव किए वो सभी तरह के अधिकार मिले हैं जो बाकी किसी भी नागरिक को मिलते हैं। जब हम लोकतंत्र में भागीदारी यानी पार्टिसिपेशन की बात करते हैं तो ये केवल वोटिंग करने तक ही सीमित नहीं है, यानी जनता केवल पाँच साल में एक बार अपने अधिकार का ही उपयोग नहीं करती है। कई बार ऐसे मौके आते हैं बीच-बीच में भी जब जनता अपने अधिकारों का, अपनी भागीदारी का प्रदर्शन कर सकती है और ऐसा करने के लिए उसको जो मौके मिलते हैं उसके बारे में हम, हमने कुछ बातें पढ़ी हैं, उनको जोड़ करके हम उसे समझते हैं। हमारे नेक्स्ट पेज में दिया गया जो कार्टून है आर के लक्ष्मण का, ये आपके पिछले चैप्टर में भी था। आप देख करके समझ सकते हैं कि कोई कार्टूनिस्ट सरकार के कार्यों की आलोचना करता हुआ दिखाई दे रहा है, सरकार के जो कामकाज अच्छे नहीं हैं उनके बारे में व्यंग करता है, उन पर कटाक्ष करता है। इसी तरीके से आप देखेंगे बहुत सारे और तरीके भी हैं। दीवारों पर बहुत सारे पोस्टर्स लगा करके, साइन बोर्ड्स पर दीवारों को गंदा कर दिया जाता है सार्वजनिक स्थानों पर। इसके विरोध में लोगों ने न्यूज़पेपर में छापने के लिए संपादक के नाम, एडिटर के नाम चिट्ठी लिखी है। इसके अलावा देश में बाघों की यानी टाइगर्स की जो तादाद है वो घटती जा रही है। इसके बारे में एक अपील है सरकार से कि इस पर कार्रवाई की जाए, कानून बनाए जाएं और इस प्राणी को बचाया जाए। इस प्रकार से लिख करके, अपने लेख लिख करके, या फिर सरकार से अपील करके कि जो बाढ़ में पीड़ित लोग हैं उनको प्रॉपर मुआवजा दिया जाए, उनको कॉम्पनसेट किया जाए, उनको रिहेबिलिटेट किया जाए अपनी जगहों पर जहाँ से वो हट गए हैं, हटा दिए गए हैं आपदाओं के कारण, उनको व्यवस्थित किया जाए। इस प्रकार की अपील भी जनता करती है। यानी कई तरीके के माध्यम हैं जिनसे सरकार के प्रति आप अपनी नाराज़गी भी जाहिर कर सकते हैं। सरकार के किए गए किसी कदम से अगर आप असंतुष्ट हैं तो उसको बदलने के बारे में भी आप अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। एक उदाहरण आपकी टेक्स्ट बुक में है अगस्त टू दो हज़ार पाँच का, अगस्त 2005 का, जहाँ पर किसी प्रदेश में सरकार ने इलेक्ट्रिसिटी बिल को बढ़ा दिया था, यानी वहाँ पर जो रेट था इलेक्ट्रिसिटी का उसको बढ़ा दिया गया था, जिससे लोगों को काफ़ी परेशानी हुई और लोगों ने इसके खिलाफ प्रदर्शन किए, जुलूस निकाले, सिग्नेचर की कैंपेन की। ये भी वो माध्यम है जिसके ज़रिए लोग अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं। और क्योंकि लोगों ने विरोध किए, सरकार ने पहले तो कोशिश की अपनी बातें मनवाने की, लेकिन जब लोगों का विरोध बढ़ता गया तो सरकार को फाइनली अपने बढ़े हुए कीमतों को वापस लेना पड़ा। और ये इस बात का उदाहरण है कि एक लोकतांत्रिक सरकारों में जहाँ पर जनता जागरूक है, अपने अधिकारों की डिमांड करती है और इलेक्शंस के बगैर भी अपने अधिकार का उपयोग करके वो सरकारों के निर्णय को बदल सकती है। हमने जाना कि वो कौन से रास्ते हैं जिसके ज़रिए चुनाव के अतिरिक्त भी जनता अपने मत को, अपने मन को, अपने मन की बात को सरकार के सामने रख सकती है। तो वो तरीके हैं धरना प्रदर्शन करना, जुलूस, हड़ताल, हस्ताक्षर अभियान चलाना। इसके अतिरिक्त भी आजकल जैसा कि हम परिचित हैं, हमारी क्लासेस ऑनलाइन हो रही हैं, डिजिटल एरा है ये, तो सोशल मीडिया का दौर है, ट्विटर है, फेसबुक है, वो तमाम साधन हैं जिसके ज़रिए भी लोग अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं। अखबार, पत्रिकाएं, टेलीविज़न, इन सबको भी बताया गया कि बड़ी जिम्मेदारी वाला भाग है। हमने डेमोक्रेसी की सामान्य जो परिभाषा पढ़ी थी, लोकतंत्र की सामान्य जो परिभाषा पढ़ी थी, हमने ये जाना था कि लोकतंत्र जो है वो तीन बड़े स्तंभों पर टिका है और वो तीनों बड़े स्तंभ लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये तीन भागों में बटे हैं। यानी जो सरकार की पूरी शक्ति है उसको तीन भागों में बांटा गया है।
ताकि वो सारी शक्ति एक साथ केंद्रित नहीं हो, सेंट्रलाइज नहीं हो जाए और देश की बेहतरी के लिए काम कर सके। लेजिस्लेटिव हम जानते हैं ये कानून बनाने का काम करती है, विधायिका है। एग्जीक्यूटिव सिस्टम जो है वो कार्यपालिका है, ये बनाए गए कानूनों को सही ढंग से क्रियान्वित करता है, लागू करता है और विवादों की स्थिति में न्याय करने का काम जुडिशरी या न्यायपालिका करती है। और इन तीनों स्तंभों के आधार पर ही जो डेमोक्रेसी है वो मजबूती से टिकी रहती है। लोकतंत्र के लिए ये तीनों स्तंभ आवश्यक हैं। लेकिन आज के दौर में जबकि जनता अपने अधिकारों को लेकर जागरूक हो, वहाँ पर एक चौथे स्तंभ की भी रिक्वायरमेंट होती है ताकि ये जो डेमोक्रेसी का बढ़ता हुआ दायरा है, इसकी बढ़ती हुई ये जो बिल्डिंग है, ये टिक सके। इसके लिए हमें जिस चौथे स्तंभ की ज़रूरत होती है वो चौथा स्तंभ है मीडिया। ये मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी हो सकता है, प्रिंट मीडिया भी हो सकता है, यानी अखबार, टेलीविज़न, वो सभी साधन भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं किसी डेमोक्रेटिक सिस्टम को मजबूत बनाने में। जब हम प्रदर्शनों की बात करते हैं तो ऐसे प्रदर्शन बहुत सारे वर्गों के जरिए भी किए जा सकते हैं। दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक और महिलाएं, वो सभी जिनके अधिकारों के कहीं न कहीं हनन हुआ है, उनके खिलाफ कुछ चीज़ें हुई हैं और वो अपनी मांगों को अपने तरीके से सरकार के सामने रखना चाहते हैं। विरोध करने के लिए वो काले झंडे दिखाते हैं। तस्वीरों को देख करके हमें ऐसा पता चलता है। सरकारें चाहे गांव में हों यानी ग्राम पंचायतें हों, नगरों में नगर पालिका और नगर निगम की व्यवस्था हो, यानी हम लोकल गवर्नमेंट्स की बात करें या स्टेट लेवल पर राज्य सरकारों की या केंद्र सरकार की भी बात करें, तो उन सभी जगहों पर जब जनता कहीं पर संतुष्ट है, जनता का कोई एक वर्ग, कोई एक हिस्सा किसी विषय पर असंतुष्ट है, सरकार से अपनी बात रखना चाहता है, तो वो ये सभी रास्ते इस्तेमाल कर सकता है और करता भी है। हाल फिलहाल हमने इस तरह का एक उदाहरण देखा। कोरोना वाले संकट के जस्ट पहले भारत में शाहीन बाग का एक मुद्दा बहुत चर्चा में था और वहाँ पर प्रदर्शनकारी लगातार प्रदर्शन कर रहे थे। वो भी एक उदाहरण है कि किस प्रकार से जनता सरकार के किसी नियम के अगर खिलाफ होती है, उसको लगता है कि ये नियम उसके अनुरूप नहीं है, उनके हितों की उसमें अवहेलना की जा रही है, तो वो अपनी बात को इस प्रकार से सरकार के सामने रखते हैं और सरकारें उस पर कार्रवाई भी करती हैं। अब हम बात करते हैं भारत में या भारत जैसे किसी भी बड़े देश में जहाँ पर बहुत सारी डाइवर्सिटी, बहुत सारी विविधता है, तो ऐसे किसी भी जगह पर जहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं, वहाँ पर आपसी विवाद हो पाना या हो जाना संभव है, ऐसा होता है बड़े समाजों में। और फिर इन विवादों का निपटारा किस प्रकार से किया जाए, ये किसी भी लोकतांत्रिक सरकार के लिए एक बड़ा महत्वपूर्ण काम है। यहाँ पर हमारा अगला टॉपिक ही है विवादों का समाधान, कॉन्फ्लिक्ट्स जो किसी सोसाइटी में हो सकते हैं अलग अलग स्तरों पर, उन कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व कैसे किया जाए, उन पर काम कैसे किया जाए, उनका समाधान कैसे निकाला जाए, ये भी लोकतांत्रिक सरकारों का एक काम है।
यहाँ पर हम जब भारत की बात करते हैं तो हमें दिखाई देता है कि पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण एक बड़े लंबे विस्तार के साथ भारत में ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी तो है ही है, साथ साथ कल्चरल लेवल पर भी हमें बहुत सारी विविधता दिखती है। अलग अलग प्रकार की संस्कृतियों का रंग रूप हमें दिखाई देता है, बहुत सारे धर्म हैं भारत में अलग अलग क्षेत्र अलग अलग प्रकार से गठित हैं, आर्थिक पृष्ठभूमियाँ एक दूसरे की सभी की अलग अलग हैं, समाज में छोटे बड़े ऊँचे नीचे का बहुत सारा डिवीज़न है, उन डिवीज़न के बीच में आपस में विवाद होना संभव है और ये विवाद कभी कभी हिंसात्मक रूप भी ले लेते हैं, यानी बहुत सारी वॉयलेंस हो जाती है। हम कभी कभी ऐसा भी देखते हैं जब धार्मिक जुलूस निकाले जाते हैं, उत्सव होते हैं, तब भी इस तरह के विवादों की स्थिति बनती है, हिंसा भड़क जाती है, लोग सार्वजनिक संपत्तियां बर्बाद करने लगते हैं। तो वहाँ पर सरकार की, प्रशासन की और पुलिस की भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण हो जाती है और वो प्रशासन हमारा ये पूरी मदद, पूरी तरीके से इस बात की तैयारी कर लेता है कि जब भी इस प्रकार के प्रदर्शन हो, उत्सव हो, लोगों का पब्लिक गैदरिंग बड़ी मात्रा में हो, तो उसको किस प्रकार से व्यवस्थित किया जाए, उसको किस प्रकार से चैनलाइज किया जाए ताकि विवादों की स्थिति से बचा जा सके। हम देखते हैं कि पुलिस की जो भूमिका है इस प्रकार के आयोजनों में बड़ी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वो टकराव टालने का, हिंसा से बचने का रास्ता दिखाती है। हम दूसरे उदाहरण को इसके साथ ही जोड़ लेते हैं। आप दक्षिण अफ्रीका की कहानी याद करिए, माया की कहानी में हेक्टर पीटरसन की हत्या वाले प्रसंग में पुलिस की भूमिका किस प्रकार से थी। वो एक नकारात्मक भूमिका थी, लोगों के प्रदर्शन पर उनके अहिंसात्मक तरीके से किए जा रहे प्रदर्शन पर सही ढंग से कार्रवाई करने की बजाय उन पर लाठीचार्ज करना या पुलिस द्वारा उस पर गोली चला देना, ये काम दक्षिण अफ्रीका में किया गया था, जो पूरी तरीके से एक गैर लोकतांत्रिक सरकार का काम है, एक खराब व्यवस्था का एक उदाहरण है। इसके अतिरिक्त जब हम संसाधनों की भी बात करते हैं, विवाद बहुत सारे कारणों से हो सकते हैं, धार्मिक कारण, क्षेत्र के कारण, भाषाओं के आधार पर भी कभी-कभी विवाद होते हैं। इसके अलावा संसाधनों का जो वितरण है वो भी बहुत असमान रूप से है। कोई हिस्से में बहुत बेहतर मिट्टी है, वहाँ पर फर्टिलिटी ज़्यादा है, वहाँ पर उत्पादन अच्छा हो सकता है, किसी दूसरे क्षेत्र में मिट्टी अच्छी नहीं है, पानी की उपलब्धता में भी फ़र्क है। और नदियाँ, रिवर्स का Example भी दिया है, नदियाँ एक बड़ा कारण है जो कभी-कभी राज्यों के बीच में और देशों के बीच में भी विवाद का कारण होती हैं। यहाँ पर जो उदाहरण है वो कावेरी नदी का है। कावेरी नदी जो कि ब्रह्मगिरी माला से निकलती है दक्षिण भारत में, इसकी लोकेशन ज़रा पहले हम समझते हैं। ये भारत का मानचित्र है, मैंने बताया ये कर्नाटका के पास से ये ब्रह्मगिरी माला से निकलती है और ये जो नदी है ये यहाँ निकलने के बाद, यहाँ से आगे बढ़ने के बाद ये जो नदी है ये कर्नाटका को पार करके तमिलनाडु से बहते हुए बाद में डेल्टा बना करके बंगाल बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। यानी इस नदी ने दो राज्यों को पार किया। हालाँकि इसका कुछ हिस्सा, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज जो हैं वो केरल से भी संबंधित हैं। केरल भी एक संबंधित राज्य है इससे जुड़ा हुआ, लेकिन मुख्य रूप से इस नदी का जल दो राज्यों में बटा हुआ है, कर्नाटका और तमिलनाडु। और स्वाभाविक तौर पर एक ऐसे संसाधन से जिसमें जो संसाधन दो राज्यों के बीच में बटा हो, इसको लेकर के संसाधनों के उपयोग के मामले में दोनों राज्यों में विवाद हो सकता है और इस उदाहरण में भी ऐसा ही है। हम देखते हैं इस चित्र में कर्नाटका में ये नदी कावेरी निकल रही है और फिर आगे बढ़ती है, कर्नाटका ने इसके ऊपर एक डैम बनाया है जिसका नाम लिखा है कृष्ण राजा सागर। ये एक बड़ा डैम बनाया है कर्नाटका ने इसके ऊपर और इसके आगे जब नदी तमिलनाडु में प्रवेश करती है तो तमिलनाडु ने भी इसके ऊपर मेटूर नाम का एक बहुत बड़ा डैम बनाया है, एक बहुत बड़ा बांध है। और ये दोनों ही जो बांध हैं ये जल को रोक करके अपने हिसाब से उस नदी के जल को इस्तेमाल करने के लिए कर्नाटका सिंचाई के जल के लिए उपयोग करता है, डैम में अपना कावेरी के पानी को रोक करके बिजली बनाई जाती है। उसी प्रकार से उसका आगे बढ़ा हुआ जो हिस्सा है तमिलनाडु, उस पर डैम बना करके ये सारे जो उपयोग है वो करता है। नदी का जो बहता हुआ जल है इसके बंटवारे को लेकर के इन दोनों राज्यों में बहुत लंबे समय तक विवाद चला है। ये जो विवाद है ये लगभग तीस साल से ज़्यादा समय इसने लिया और इस विवाद का कोई हल नहीं मिला। उसके बाद ये मामला न्यायालय तक, कोर्ट तक भी गया, बहुत लंबा मामला खिंचा ये। केंद्र सरकार का भी हस्तक्षेप इसमें हमें दिखता है। तो ये स्पष्ट है कि जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो विषयों को लेकर के, संसाधनों को लेकर के व्यक्ति व्यक्ति के बीच में, व्यक्ति और प्रशासन के बीच में, राज्यों के बीच में भी और इवन देशों के बीच में भी कभी-कभी समस्याएं होती हैं। पाकिस्तान के साथ हमारा सिंधु नदी को लेकर के एक समझौता है, Indus valley, Indus river treaty है हमारी, क्योंकि ये जो नदी है हमने इंडस रिवर को भी अपने पिछले चैप्टर में देखा है, ये लद्दाख के और पहले से ये तिब्बत के क्षेत्र से निकलती है मानसरोवर के पास से और लद्दाख वाले रीजन से होती हुई ये पाकिस्तान में बहती है, बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज को ज्वाइन करती हैं और बाद में ये अरब सागर में गिर जाती है कराची के पास से। यानी इस नदी ने इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ को कई बार क्रॉस किया है। अगर तिब्बत को हम एक अलग मुल्क मान लें या उसको चीन का हिस्सा भी माने तो पहला देश जहाँ से वो शुरू होती है, दूसरा हमारा देश भारत और तीसरा देश आता है पाकिस्तान। इन सभी में इस नदी का जल बटा है, तो स्वाभाविक बात है कि इस नदी के जल के उपयोग को लेकर के इन देशों के बीच में विवाद होगा। विशेष करके इसका विवाद भारत और पाकिस्तान के बीच में अधिक है, इसीलिए भारत पाकिस्तान ने इसके मामले में सिंधु नदी पर एक समझौता भी किया है। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले अगले टॉपिक के लिए, समानता और न्याय। इक्वालिटी और जस्टिस ये बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं किसी भी डेमोक्रेटिक सरकार में, क्योंकि लोगों के बीच में भले ही उनके भाषा, रंग, रूप, संस्कृति को लेकर के अंतर हो, लेकिन लोकतांत्रिक सरकार सभी को समानता का अधिकार देती है, इक्वालिटी देती है और उनके साथ जस्टिस या न्याय होना भी बड़ा महत्वपूर्ण है। हम भारतीय समाज की बात करें, भारतीय समाज में जो समाज जाति व्यवस्थाओं में बटा है, ऊंच नीच की भावना हमारे समाज में अवश्य अभी भी है। पुराने समय में एक बहुत खराब व्यवस्था चलन में थी, अस्पृश्यता या छुआछूत जिसे कहते हैं, यानी केवल जन्म के आधार पर आप किसी से भेदभाव करते हैं। अछूत मान करके बहुत सारे लोगों को समाज से बहिष्कृत कर दिया जाता था, बहुत सारी सुविधाएं उन्हें नहीं मिलती थी पुराने दौर में। ऐसे दलित लोग, क्योंकि उनका दमन किया गया था, वो पिछड़े हुए लोग माने जाते थे, इसलिए उनको दलित शब्द उनके साथ इस्तेमाल किया जाता था। डॉक्टर अंबेडकर की कहानी जो हमने पहले ही पढ़ी है, उसमें भी हमने इन शब्दों से परिचय पाया है। महात्मा गांधी समेत हर बड़े नेता ने इस अस्पृश्यता या छुआछूत की खिलाफत की, इसके बारे में इसको बुरा बताया, इसको अमानवीय कहा और इसको बदलने का हिमायत किया, इसको बदलने के बारे में अपने वक्तव्य दिए हैं। महात्मा गांधी ने हरिजन की बजाय, दलित की बजाय हरिजन शब्द इस्तेमाल किया ताकि लोगों के बीच में भेदभाव की ये भावना, छुआछूत की भावना कम हो सके। हरि यानी भगवान और जन यानी लोग, यानी ऐसे लोग जिनको गंदा मान करके, अछूत मान करके दूर रखा जाता था समाज से, उनको महात्मा गांधी ने हरिजन शब्द कहा, यानी वो भगवान के लोग हैं और उनको समाज में शामिल किया जाए। इस तरीके से हर बड़े नेता ने इस कुप्रथा का विरोध किया और जब देश आज़ाद हुआ, जब देश का संविधान बनाया गया, तो लोगों को इस अस्पृश्यता के या छुआछूत के जो इस कलंक से मुक्ति मिली, इसके खिलाफ कानून बनाया गया, इसको दंडित किया जाने वाला कानून बनाया गया कि अगर ऐसे ऐसा कोई करता है, छुआछूत की गतिविधि को अंजाम देता है, तो उसको दंडित भी किया जाएगा और ये धीरे धीरे हमारे समाज से समाप्त भी हो गया। हम सरकार की जो भूमिका है यहाँ पर देखते हैं कि समानता लाने के लिए समाज में ऐसे बहुत सारी सरकार स्कीम्स बनाती है, ऐसे बहुत सारी योजनाएं चलाती है जिससे लोगों को उनके जीवन को बेहतर बनाया जा सके। जब हम समाज में अगड़े और पिछड़े की बात करते हैं, बहुत सारे भेदभावों की बात करते हैं, तो एक बहुत बड़ा भेदभाव हमें दिखाई देता है लैंगिक आधार पर, यानी जेंडर बेस पर। लड़का लड़की, महिला पुरुष के आधार पर भी भेदभाव है। सरकार वहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे कानून बनाती है, विशेष प्रावधान करती है जिससे महिलाओं को, लड़कियों को बहुत सारी सुविधाएं मिलें। सरकारी स्कूल कॉलेजेस में लड़कियों की फ़ीस को कम कर देना या बिल्कुल समाप्त कर देना, ये उन कारणों में से है। अभी हाल फिलहाल सरकार की बहुत सारी योजनाएं भी इस पर काम कर रही हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इस तरह की योजनाएं हम अक्सर टीवी पर सुनते हैं, हमको जानकारी इसकी मिलती है। ये वो सारे कदम हैं जो किसी लोकतांत्रिक सरकार को उठाने होते हैं। सरकारें ऐसा करती हैं और सर, समाज में जो असमानता है उसको कम करने का प्रयास करती हैं। जो लोग पिछड़े रह गए उनको आगे बढ़ा करके समाज की मुख्य धारा में लाने की कोशिश की जाती है। ये सारे के सारे लक्षण एक लोकतांत्रिक सरकार के हैं और स्वाभाविक तौर पर भारत की सरकारें, भारत की राज्य सरकारें इस प्रकार की हैं, इस नेचर की हैं, इसलिए भारत में लोकतंत्र है, हम ये स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। यहाँ पर आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। इसकी एक्सरसाइज आप करेंगे और जहाँ पर भी डाउट किसी भी बिंदु पर, किसी विषय पर होगा, आप मुझसे पूछेंगे। धन्यवाद।